भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। Bloomberg के मुताबिक भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभर कर Britain से आगे निकल गया है। भारतीय अर्थव्यवस्था ने साल 2021 के अंतिम तीन महीनों में Britain को पीछे छोड़ दिया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि मार्च तिमाही के आखिरी दिन डॉलर विनिमय दर का उपयोग करते हुए भारत की नॉमिनल जीडीपी आठ बिलियन डॉलर थी, जबकि Britain की 816 बिलियन डॉलर। Bloomberg की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी डॉलर में की गई गणना के मुताबिक भारत ने 2021 की आखिरी तिमाही में यूके को पीछे छोड़ा है। वहीं आईएमएफ के जीडीपी आंकड़ों के मुताबिक 2022 की पहली तिमाही भारत ने अपनी बढ़त और मज़बूत की है। अनुमानों के अनुसार इस ग्रोथ के साथ भारत सालाना आधार पर भी जल्द दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है। सालाना आधार पर भारत की अर्थव्यवस्था तीन दशमलव एक सात लाख करोड़ डॉलर की है और यूके से कुछ पीछे ही छठे स्थान पर है। यूके की जीडीपी फ़िलहाल तीन दशमलव एक नौ लाख करोड़ डॉलर की है। सात प्रतिशत की अनुमानित ग्रोथ के साथ भारत के इसी साल यूके को सालाना आधार पर भी पीछे छोड़ने की संभावना है। फ़िलहाल दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था अमेरिका है, जिसके बाद चीन, जापान और जर्मनी का स्थान आता है। भारत की जीडीपी ने बीते 20 साल में 10 गुना बढ़त दर्ज की है। आईएमएफ के द्वारा जारी आंकड़ों और मार्च तिमाही के अंत में डॉलर के एक्सचेंज रेट के आधार पर Bloomberg ने जानकारी दी है कि नॉमिनल कैश में भारतीय अर्थव्यवस्था का साइज़ आठ सौ चौवन दशमलव सात अरब डॉलर था। इसी अवधि में इसी आधार पर यूके की अर्थव्यवस्था का आकार 816 अरब डॉलर था। अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में भारत ब्रिटिश economy के मुकाबले अपनी बढ़त और मज़बूत करेगा। इसे देखते हुए आईएमएफ ने अनुमान दिया है कि सालाना आधार पर डॉलर मूल्य में भारत यूके को पीछे छोड़कर पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। इस साल भारत की अर्थव्यवस्था के सात फ़ीसदी बढ़ने का अनुमान है, जबकि यूके की अर्थव्यवस्था उच्च ऊर्जा कीमतों और बढ़ती उपभोक्ता महँगाई दर से जूझ रही है।